जैसे कि हम सब इंसान अलग होते हैं, एक दूसरे से अलग रहते हैं, उसी तरह से हमारा काम करने का तरीका भी कुछ अलग होता है। तो उसी तरह से मेरा भी कुछ तरीका आप लोगों से अलग होगा, तो वही मैंने सोचा आज आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। जैसे कि यहाँ पे मुझे आज मेरे किचन की Deep Cleaning करनी थी, वही मैं आज सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ कि मैं किस तरह से अपने किचन को नीट एंड क्लीन और ऑर्गेनाइज रखती हूँ हमेशा। तो सबसे पहले मेरा रूल होता है कि जब भी मुझे किचन को अलग से कोई भी घर का एक्स्ट्रा काम निकालना होता है तो मैं कोशिश करती हूँ कि जो सुबह का ब्रेकफास्ट हुआ, लंच हुआ, उसे मैं पहले तैयार कर लूँ, क्योंकि फिर काम के बीच में फिर ये टेंशन ना रहे कि मुझे अभी खाना भी बनाना है या नाश्ता भी बनाना है। फ्री माइंड होके फिर मैं अपने काम की शुरुआत करती हूँ, चाहे फिर उसके बाद जितना भी टाइम लग जाए मुझे मेरे काम करने में, तो मुझे स्ट्रेस या टेंशन नहीं होता है। तो यहाँ पे जब मैं लंच बनाने जा रही थी, आटा गूँथना था, तो मैंने सबसे पहले जो भी मेरे इस तरह के बॉटल्स थे जिसमें मैंने घी रख रखा था और घी ख़त्म हो गए हैं तो उसे भी क्लीन करना था बॉटलों को। तो मैं उसमें इस तरह से जो भी थोड़ा बहुत घी लगा रहता है वो वेस्ट हो जाता है अगर उसी तरह से धोने जाते हैं, तो मैं उसका जो घी होता है उसमें थोड़ा सा ड्राई आटा डाल के और इस तरह से बॉटल में रगड़ देती हूँ, तो पूरा घी उस आटे में लग जाता है। तो इस तरह से बॉटल भी अच्छे से क्लीन हो जाता है फटाफट और साथ ही आटा मतलब घी वेस्ट भी नहीं होता है। तो इस तरह से कर लेने के बाद अब आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे जो भी लंच था, मुझे दाल चावल रोटी सब्जी बनानी थी, मैं सब बना के रख दी हूँ। तो जब भी मुझे काम के बीच में भूख लगेगी या मेरे हस्बैंड या बेटे को भूख लगी रहेगी, लंच का टाइम होगा, तब मैं उन्हें आराम से दे सकती हूँ। तो इस तरह से ये हो जाने के बाद अब मेरे काम की शुरुआत होगी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, जब भी मुझे किचन को क्लीन करना होता है तो जो भी चीज़ों को साफ़ करना होता है, धोना होता है, उसे मैं पहले भिगा के रख देती हूँ कि जब तक साफ़ सफाई होगी तो ये जो बर्तन होते हैं या जार होते हैं ये सब भी ड्राई हो जाए साथों साथ, तो फिर काम इजी हो जाता है और टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता है। तो यहाँ पे जो घी के बॉटल्स हैं या तेल के बॉटल्स हैं, उसे मैं इस तरह से एक बड़ा सा कोई भी बर्तन ले लेती हूँ और उसमें गर्म पानी डाल के और उसमें थोड़ा सा सर्फ डाल के और इन सब बॉटलों को, जार को इसमें भीगने के लिए रख देती हूँ। आधा एक घंटा आराम से भीग जाने के बाद बहुत ही ईजिली साफ़ हो जाता है। तो इसे मैं भिगा के रख दूँगी और जब तक फिर मैं दूसरे काम कर लूँगी। उसी के साथ इस तरह से जो हमारे गैस के बर्नर होते हैं वो भी काफ़ी ख़राब हो जाते हैं, तो उसे भी मैं महीने में एक दिन साफ़ करना प्रेफर करती हूँ। तो उसके लिए क्या करती हूँ, इस तरह से एक छोटे से जार में पानी ले लेती हूँ और उसे भी थोड़ा सा नींबू डालती हूँ और साथ ही इस तरह से बर्नर को भिगा लेने के बाद फिर उसमें जो इनो आता है, इनो तो हमारे घर में रहता ही है, इसे इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके डाल के और इसे ढक के रख देती हूँ। ये भी 10 से 15 मिनट या उससे ज़्यादा भी आप रख देंगे तो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो इन सब चीज़ों को साइड में रख दे रही हूँ कि जब मुझे लगेगा कि इसका टाइम हो चुका है तो इसे वॉश कर लूँगी। और उसी के साथ इस तरह से जो भी जार होते हैं और राशन जो भी हम अनाज रखते हैं तो उसे भी मैं चेक कर लेती हूँ, जो भी डब्बे खाली हुए रहते हैं पहले उसे भी धो लेती हूँ, क्योंकि एक साथ सब डब्बों को अगर हम धोने जाते हैं तो काफ़ी सारा काम बढ़ जाता है। तो हर महीने जब भी जैसे राशन भराती हूँ उस टाइम पे जो भी डब्बे खाली हुए रहते हैं तो उसी टाइम पे उनको सबको साफ साफ़ करते जाती हूँ। तो सभी डब्बों का वन बाय वन मतलब टर्न आता रहता है। तो इस तरह से डब्बे भी धुल जाते हैं और गंदगी नहीं होती है। तो इन सब चीज़ों को धो धा के एक साइड कर दिया है। तो जब तक अब मैं यहाँ पे क्लीनिंग करूँगी तो ये सब चीज़ें भी साफ़ हो जाएंगी, सूख जाएंगी, तो हाथों हाथ सब चीज़ों को रख भी दूँगी। कभी भी मैं जब मुझे सफाई करनी होती है तो मैं कोशिश करती हूँ कि जो भी सेक्शन मुझे साफ़ करना है तो मैं ऊपर से नीचे की तरफ सफाई करते हुए आऊँ। कभी अगर हम ऊपर का सेक्शन छोड़ के और नीचे का सेक्शन साफ़ करने लगते हैं तो बाद में जब हम ऊपर का सेक्शन साफ़ करने जाते हैं तो ऊपर की गंदगी फिर से नीचे आ जाती है और डबल काम हमारे लिए हो जाता है। तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि ऊपर से नीचे की तरफ ही सफाई करते हुए आऊँ। तो यहाँ पर देखिए जो मेरे प्लेटफॉर्म के ऊपर का इस तरह से कबाड़ आप देख रहे हैं, उसके ऊपर इस तरह से पूरा मतलब सीलिंग तक कबाड़ नहीं बना हुआ है, ऊपर के तरफ खुला है और मेरे घर में चिमनी भी नहीं है मेरे किचन में। तो वहाँ पे मैं इस तरह से ऊपर के सेक्शन में इस तरह से शीट बिछा के रखती हूँ, जो कि मेरे लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। इस तरह से शीट बिछाने की वजह से कुछ भी जब हम तेल के या घी के आ, कुछ भी छौंक लगाते हैं, सब्जियाँ बनाते हैं, फ्राई करते हैं, तो काफ़ी सारा ऑयली चीज़ जाके ऊपर चिपक जाती है। तो यहाँ पे इस तरह से शीट बिछाने के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल वो ऊपर का सेक्शन गंदा नहीं होता है, सिर्फ वो शीट गंदी हुई रहती है जिसे मैं आराम से उतार के एक डेढ़ महीने में इस तरह से सफाई कर लेती हूँ। इस बार थोड़ा ज़्यादा लेट हो गया क्योंकि मई में हम थोड़ा वेकेशन पे चले गए थे, जिसकी वजह से लेट भी हो गया है। और अभी तो मुझे साफ़ करना ज़रूरी ही था क्योंकि हमारे यहाँ मानसून भी चालू हो गया है, बारिश होने लगी है और बारिश के पहले इस तरह से जब साफ़ सफाई हो जाती है तो हमारा काम काफ़ी ईजी हो जाता है, क्योंकि समर में इतना धूल मिट्टी और डस्ट आता है घर के अंदर कि वो सब बैठे रहते हैं और जब अगर हम बारिश के पहले इस तरह से सफाई ना करें तो वो सब एक मॉइस्चर पकड़ के चिपक जाता है। जब हम बाद में फिर कभी सफाई करने जाते हैं तो हमारा डबल काम हो जाता है, काफ़ी मेहनत लगती है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि मानसून स्टार्ट होने के पहले और जब थोड़ी-थोड़ी ही बारिश शुरू होती है तभी मैं इस तरह से सफाई कर लेती हूँ, जिसकी वजह से मेरा घर साफ़ सुथरा बना रहता है। मैं कभी भी दिवाली, दशहरा या कोई बड़े त्यौहार का इंतज़ार नहीं करती हूँ। जब भी मुझे मौका मिलता है तो इस तरह से मैं सफाई कर लेती हूँ। जैसे कि यहाँ पे मेरी जो किचन की वॉल आप देख रहे हैं, इसमें मैंने वॉशेबल वाला पेंट करा रखा है। तो जब भी मुझे लगता है कि दीवार थोड़ी सी गंदी लग रही है या धूल मिट्टी दिख रही है, क्योंकि ऐसे जब हम देखते हैं तो हमें नॉर्मल ही लगता है कि साफ़ है, लेकिन जब उसे हम पोंछना शुरू करते हैं तब हमें समझ में आता है कि हमारे कपड़े में कितनी गंदगी बैठ रही है, जिससे हम मॉपिंग करते रहते हैं। तो इस तरह से जब हम इस दीवार को वॉशेबल वाला पेंट करा के रखते हैं तो बहुत ही अच्छे से हम अपने दीवार को क्लीन कर सकते हैं। ये सब चीज़ें भी हम धीरे धीरे जैसे जैसे वक्त बीतता है चीज़ों को हम मतलब एक्सपीरियंस करते हैं। पहले मेरे किचन में वॉशेबल वाला पेंट नहीं था, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी मतलब ये चीज़ फ़ील होती थी कि मेरे वॉल जो किचन के हैं वो गंदी है, क्योंकि चिमनी भी नहीं थी तो उस वजह से ऐसा फ़ील होता था। लेकिन उसके बाद फिर मैंने इस तरह से वॉशेबल पेंट करा लिया है। मेरे जो भी बाथरूम टॉयलेट का सेक्शन है या किचन का सेक्शन है, यहाँ पे आप भी हो सके तो आपके किचन या इस तरह के पैसेज में वॉशेबल वाला पेंट कराएंगे तो आप देखेंगे कि इस सब जगह पे गंदगी ज़्यादा होती है, पानी के छींटे ज़्यादा लगते हैं। तो वहाँ पे इस तरह से आराम से हम अगर वॉशेबल वाला पेंट है तो आराम से उस जगह को हम क्लीन कर सकते हैं। इस तरह से ऊपर की सफाई हो जाने के बाद अब जो नीचे का सेक्शन है वहाँ पे भी मैं एक हाथ मार दूँगी, क्योंकि यहाँ पे डेली में मैं कुछ ना कुछ करती रहती हूँ। इतना ज़्यादा वहाँ पे गंदगी या कुछ भी मतलब चीज़ें फैली नहीं रहती हैं। फिर भी जब अब यहाँ पे सफाई कर रही हूँ तो थोड़ा सा यहाँ पे नज़र मार दूँगी। तो यहाँ पे जो भी मेरे डब्बे हैं या ऊपर की तरफ इस तरह से मैंने बड़े बर्तन रख रखे हैं, इन सबको भी हटा के एक बार थोड़ा सा डस्टिंग क्लीनिंग कर लूँगी, क्योंकि यहाँ पे मैंने इस तरह से जो भी मेरे ये कबर्ड के सेक्शन है इसमें मैं शीट्स बिछा के रखी हूँ, जिसकी वजह से मेरा काम काफ़ी आसान हो जाता है। ऊपर का सेक्शन का जो सलमाइका है वो पूरे वाइट है, तो अगर उस पर शीट ना बिछा के रखे तो बहुत सारे दाग धब्बे लग जाते हैं, फिर जिसे साफ़ करने में काफ़ी टाइम लगता है। तो मैं इस तरह के जो एंटी स्लिप वाले शीट आते हैं वही मैं बिछा के यहाँ पे रखती हूँ, जिसकी वजह से सिर्फ मुझे थोड़े थोड़े दिन से मैं सभी चीज़ों को हटा के और उसे इस तरह से डस्टिंग कर लेती हूँ। वैसे कुछ ज़्यादा रहता नहीं है, फिर भी थोड़ी बहुत सफाई इस तरह से जब हम करते रहते हैं तो हमारा घर साफ़ सुथरा बना रहता है। इतने देर में ही देखिए जो मैंने डब्बों को, कंटेनर को वॉश किया था वो सूख गए हैं। ऊपर का साफ़ सफाई करने तक वो डब्बे सूख गए हैं, तो मुझे उनके लिए एक्स्ट्रा टाइम नहीं देना पड़ेगा। जैसे कि जब मैं सफाई कर लेती उसके बाद डब्बों को वॉश करती तो फिर उसके सूखने का और उसमें चीज़ों को फिल करने के लिए मुझे वेट करना पड़ता, तो मेरा एक्स्ट्रा टाइम चला जाता। तो इस तरह से हम थोड़ा सा अगर स्मार्टली वर्क करते हैं, पहले से ही इन सब चीज़ों को वॉश करके रख देते हैं, तो जब तक हम दूसरे कामों को करते हैं तो ये भी सूख जाते हैं, तो साथों हाथ हमारे दो, दोनों काम हो जाते हैं। तो इन सबको फिल करके अब इन्हें मैं यहाँ पे एडजस्ट कर दे रही हूँ। साथ ही जो बाजू का सेक्शन है जिसमें मैं मसाले ये सब रखती हूँ, तो वहाँ पे भी मैं एक हाथ चीज़ों को हटा के डस्टिंग कर लूँगी, क्योंकि सब जगह जैसे मैंने बताया कि मैंने शीट बिछा रखी है तो मुझे ज़्यादा टाइम नहीं देना पड़ता है, और नहीं तो बहुत सारा मेरा टाइम पहले चला जाता था। तो इस तरह से वहाँ पे भी थोड़ी सी डस्टिंग कर लूँगी और चीज़ों को एडजस्ट कर दूँगी, और वहाँ पे अगर कोई चीज़ ख़त्म हुई है तो उसे भी फिल कर दूँगी। तो इस तरह से मेरे सभी भी ऊपर के सेक्शन हो जाते हैं।
और इस तरह से क्लीनिंग करने के टाइम अब मैं कोशिश करती हूँ कि थोड़ा बहुत जो भी चीज़ें हैं यहाँ वहाँ उसे चेंज करती रहूँ, उसकी जगह को यहाँ वहाँ बदलती रहूँ। इस तरह से करने पे एक चेंज से हमें खुद को एक फ्रेशनेस मिलती है। तो इस तरह से भी करने पे हमारा दिल लगा रहता है हमारे किचन में और हमें काम करने का इंटरेस्ट आता है। और उसके बाद का जो सेक्शन है उसमें मैं पहले से ही जो भी मेरे छोटे मोटे किचन गैजेट्स हैं उन्हें मैंने यहाँ पर ऑलरेडी सेट करके रखा है, तो उसे मैं छेड़ूंगी नहीं, उसी तरह से रहने दूँगी। तो इस तरफ के जो मेरा मेन प्लेटफॉर्म है, सिकड़ी वाला प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे मैंने सभी चीज़ों को एडजस्ट कर दिया है। अब उसके पैरेलल में जो मेरा सर्विस प्लेटफॉर्म है वहाँ पे भी जो चीज़ें हैं वहाँ पे भी एक नज़र मार लूँगी। ये जो मेरा पैरेलल प्लेटफॉर्म है, सर्विस प्लेटफॉर्म इसे कह लें, तो इसी इस जगह पे ज़्यादा कुछ मेरी गंदगी नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे मैं हमेशा साफ़ सुथरा रखती हूँ। क्योंकि इस तरफ के प्लेटफॉर्म के तरफ आ, मेरा मंदिर है। काफ़ी मुझे कमेंट ये भी आते हैं कि आपने किचन में मंदिर रख रखा है, तो मैं बिलीव करती हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि घर का सबसे जो एक शुद्ध एरिया होता है, शुद्ध कमरा होता है, वो अपना किचन होता है। तो मुझे किचन में ही मंदिर रखना पसंद है। ये भी सबके अपने अपने बिलीव के ऊपर है। तो मैंने तो किचन में ही रख रखा है। काफ़ी कमेंट ये भी आते हैं कि किचन में रखना अच्छा होता है या नहीं होता है, तो ये चीज़ तो मैं आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से नहीं बता सकती हूँ। ये आपके बिलीव पे डिपेंड करता है कि आप कितना किस चीज़ में बिलीव करते हैं। लेकिन मैंने तो किचन जब से मैंने शादी किया है तब से मेरी मेरे मंदिर को मैंने हमेशा कहीं भी रही हूँ तो मैंने किचन में ही रखा है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से थोड़ा बहुत ऊपर के तरफ जो क्रॉकरी यूनिट आप देख रहे हैं वो तो हमेशा ही मेरा साफ़ सुथरा रहता है, क्योंकि ज़्यादा यूज़ भी नहीं होता है। क्रॉकरी तो हम कभी कभार जब कोई मेहमान आए या त्यौहार के टाइम ही यूज़ होता है, तो वहाँ पे ज़्यादा यूज़ भी नहीं होता है, इसलिए गंदगी भी नहीं होती है। तो उसे मैं ज़्यादा कुछ नहीं करूँगी। यहाँ पे जो नीचे का सेक्शन है जहाँ पे मैं थोड़े से मंचिंग के लिए स्नैक्स का कुछ आइटम रखती हूँ, उसे ही हटा के यहाँ पे क्लीन कर दे रही हूँ। साथ ही जो मेरा प्लेटफॉर्म है इसे भी थोड़ा सा हाथों हाथ साफ़ कर दूँगी। तो इस तरह से दोनों तरफ के जो ऊपर का सेक्शन है वो साफ़ हो गया है। जब भी मैं किचन की क्लीनिंग करती हूँ तो मेरा मेन फोकस रहता है नीचे के जो ट्रॉली वाले सेक्शन है उसे साफ़ करने का, क्योंकि रेगुलर में हमारी उसकी सफाई नहीं हो पाती है। ट्रॉली के अंदर के तरफ काफ़ी सारा गंदगी हो जाता है जो हमें दिखाई भी नहीं देता और हमें समझ में भी नहीं आता है। तो उसे मैं ज़्यादा मतलब ध्यान रखती हूँ कि उस एरिया की मैं सफाई कर लूँ। तो यहाँ पे इस तरह से जो भी नीचे का सेक्शन है उसे सभी के सामान को मैं हटा के और उसमें इस तरह से यहाँ पे भी मैंने शीट बिछा रखी है और उसे मैं इस तरह से साल में एक बार ही जो उसके स्टील के सेक्शन है, ट्रॉली है, उसे मैं साफ़ करती हूँ, क्योंकि स्टेनलेस स्टील का वो मटेरियल है तो बहुत ही आराम से साफ़ हो जाता है। लेकिन इस टाइम पे वो ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है, तो इसी तरह से सिर्फ उसकी डस्टिंग कर लूँगी। जो उसमें शीट बिछा के रखा है जब बहुत गंदा लगता है तब मैं उसे वॉश कर लेती हूँ, लेकिन अगर वो साफ़ रहता है तो उसे इस तरह से ही गीले कपड़े से पोंछ लेती हूँ। उसके बाद अंदर के तरफ उसमें सामान रख देती हूँ। लेकिन यहाँ पे इस तरह से देखिए जो नीचे का सेक्शन है उसे हटाने के बाद अंदर के तरफ काफ़ी सारा गंदगी हो जाती है, जो कि हम रेगुलर में उसकी सफाई नहीं कर पाते हैं। और यहाँ पे मुझे यहाँ ये भी कमेंट आ रहा था कि आपके घर में कॉकरोच नहीं है क्या? जी, मेरे घर में बिल्कुल कॉकरोच नहीं है, क्योंकि मैं सिर्फ एक सिंपल सा स्टेप फॉलो करती हूँ। मेरे हर सेक्शन में कोने-कोने में जब भी मैं सफाई करती हूँ तो वहाँ पे मैं इस तरह से एक-एक गोली नैप्थलीन बॉल के डाल देती हूँ। इसकी वजह से बिल्कुल मेरे घर में कॉकरोच नहीं आते हैं और मेरा किचन साफ़ सुथरा बना रहता है। तो इस तरह से यहाँ के सेक्शन को इस तरह से साफ़ कर लेने के बाद उसमें चीज़ों को अच्छे से एडजस्ट कर दूँगी। एडजस्ट तो हम करते हैं दो चार दिन के बाद, फिर जब हम घाई घाई में काम करते हैं तो चीज़ें यहाँ वहाँ हो जाती है, लेकिन ये तो चलता ही रहता है। लेकिन अभी जब सफाई हो रही है तो इसे भी थोड़ा ढंग से रख दूँगी। उसके बाद अब सामने का जो मेन प्लेटफॉर्म है उसकी भी ट्रॉलीज़ को हटा के उसे भी अंदर की तरफ से साफ़ कर लूँगी। तो इस तरह से सभी बर्तनों को हटा के और इसे भी साफ़ करने में काफ़ी सारा टाइम चला जाता है। आपको वीडियो तो सिर्फ पंद्रह बीस मिनट की दिखती है, लेकिन आपको खुद भी पता होगा जब इस तरह की सफाई हम करते हैं तो काफ़ी सारा हमारा वक्त चला जाता है। और एक मेन स्टेप होता है कि मैं कोशिश करती हूँ कि मेरे किचन में मैं उतनी ही चीज़ें रखूँ जितनी की ज़रूरत हो। मोस्टली मैं बहुत सारे किचन्स में देखती हूँ कि लोग डेकोरेशन की भी चीज़ें काफ़ी रख रखते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारा टाइम देना पड़ता है, हमारी एनर्जी भी जाती है उन सब चीज़ों को साफ़ करने में और हमें इनफ स्पेस नहीं मिलता है हमारे काम को करने के लिए। तो मुझे पर्सनली पसंद है कि मेरा प्लेटफॉर्म और मेरा किचन जितना खाली खाली रहे उतना मुझे ज़्यादा पसंद आता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे ज़्यादा डेकोरेशन की चीज़ें नहीं रखती हूँ, वही चीज़ें रखती हूँ जो किचन में हमारे ज़रूरत के लिए काम आती हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ट्रॉली को निकाल देने के बाद कितनी सारी गंदगी उसमें दिख रही है। वैसे हमें समझ में नहीं आता है कि अंदर की तरफ कितनी गंदगी है। रेगुलर में हम बाहर बाहर से सफाई कर लेते हैं, लेकिन महीने डेढ़ महीने के बाद हमें इस तरह से डीप क्लीनिंग करना ज़रूरी हो जाता है किचन में। और जब भी मैं कहीं की भी अपने घर में किसी भी के सेक्शन की सफाई करना स्टार्ट करती हूँ तो मैं इस तरह से प्लान करती हूँ कि मैं हर चीज़ को एक साथ छेड़ती नहीं हूँ। वन बाय वन एक एक स्टेप बाय स्टेप मैं एक सेक्शन को लेती हूँ। अगर मुझे टाइम रहता है तो एक एक सेक्शन को मैं साफ़ करते जाती हूँ। अगर मेरे पास टाइम नहीं रहता है तो एक दो सेक्शन ही करने के बाद मैं उसे रोक देती हूँ कि मेरे पास अभी टाइम नहीं है, मेरे पास दूसरे काम आ गए हैं। और अगर हम एक साथ ही सभी चीज़ों को छेड़ देते हैं तो हमें मजबूरी भी रहती है कि हमें जल्दी जल्दी सभी चीज़ों को करना पड़ता है कि सभी चीज़ें हमारी उथल-पुथल हो गई हैं। तो इस तरह से जब हम काम करते हैं कि वन बाय वन चीज़ों को हाथ में लेते हैं तो हमारा काम भी आ, मतलब फटाफट हो जाता है और हमें स्ट्रेस भी नहीं होता है।
और KitchenDeepcleaning करते समय मैं कोशिश करती हूँ जो भी किचन में इस तरह से साइड साइड में थोड़े बहुत दाग हो जाते हैं, एक बॉर्डर पे आप, आप खुद नोटिस करेंगे तो काफ़ी सारे दाग हो जाते हैं, तो उसके लिए मैं इस तरह का एक लिक्विड का यूज़ करती हूँ। काफ़ी ही मतलब पावरफुल है और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देता है। तो इसे मैं थोड़े से पानी में आधा पानी और आधा इस लिक्विड को डाल के एक स्प्रे बॉटल में रखती हूँ। और जहाँ भी मेरे टाइल्स हुए या प्लेटफॉर्म हुआ या इस तरह के जो सेक्शन होते हैं वहाँ पे मुझे लगता है कि काफ़ी सारा यहाँ पे गंदगी जमा हो रहा है, तो इसे मैं इस तरह से स्प्रे करके थोड़ी देर दस मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। दस मिनट में ही आप आराम से इसे आप पोंछेंगे या थोड़ा सा हल्का ब्रश लगाएंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ का जो भी एक दाग होता है वो निकल जाता है। तो इस तरह से जो इस रेगुलर में ये सब सफाई नहीं हो पाती है उसे मैं स्पेशली महीने डेढ़ महीने में इस तरह से अपने किचन में करती हूँ। और यहाँ पे देखिए इतने देर में ही यहाँ पे ये जो बर्नल हमने भिगा के रखा था वो भी अच्छी तरह से भीग गया है। तो उसे सिंपल आप जो आपका डिश वॉश जेल होता है उसे ब्रश में लेके इस तरह से अगर आप उसे साफ़ करेंगे तो आपका बर्नल बहुत अच्छे से चमक जाएगा। और जो भी आ, मतलब पतले वाले एरो वाले स्पेस होते हैं, जैसे यहाँ मेरे फ्रिज के जगह पे बहुत ही पतला सा स्पेस है तो वहाँ पे हाथ भी नहीं पहुँच पाता है, तो मैं वहाँ पे इस तरह का ये जो आ, मैंने ऑनलाइन मंगाया था ये मुझे काफ़ी यूज़फुल होता है। तो इससे मैं बहुत ही अच्छे से अंदर की तरफ की धूल मिट्टी झालों को साफ़ कर लेती हूँ। और सबसे लास्ट में मेन स्टेप होना चाहिए किचन में कि जो भी हमारे प्लेटफॉर्म पे काम होता है या हमारा गैस स्टोव है उसे हम बहुत अच्छी तरह से साफ़ सुथरा रखें। जैसे कि मैं हर वीडियो में कहती हूँ और बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ कि किचन में हमारे अन्नपूर्णा माता का वास होता है। अगर किचन को हम जितना साफ़ सुथरा और जूठा जो घर में रख देते हैं, किचन में रख देते हैं, उस चीज़ों से फ्री रखेंगे उतना ही हमारे घर में लक्ष्मी आएंगी और हमारे घर में सुख समृद्धि बरकत के रास्ते बनते हैं। तो इस तरह से मैं अपने किचन को, अपने प्लेटफॉर्म को हमेशा साफ़ सुथरा रखने की कोशिश करती हूँ। तो फ्रेंड ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपके लिए कुछ यूज़फुल होगी। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना और मुझे कमेंट करके भी आप ज़रूर बताना कि आपको मेरी कौन सी चीज़ अच्छी लगती है। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो में। Bye bye.